नमस्कार मित्रों, apex classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। वीडियो के इस भाग में हम लोग रुधिर स्कंदन की क्रियाविधि के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो देखिए इधर की तरफ क्या टॉपिक है हमारे पास में, रुधिर स्कंदन, रुधिर स्कंदन की क्रियाविधि। रुधिर स्कंदन की क्रियाविधि यानी कि क्लॉट का जमना या थक्के का जमना, उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे। रुधिर स्कंदन की क्रियाविधि, देखिए रुधिर स्कंदन की जो क्रियाविधि होती है वो आपके पास में तीन पदों में संपन्न होगी। कितने पद होंगे उसके? तीन पद होंगे। पहला पद आपके पास में होता है प्रोथ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक। क्या होता है आपके पास में? प्रोथ्रोम्बिन को सक्रिय करना या प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक का निर्माण, प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक का निर्माण। अभी बताऊंगा आपको क्या चीज होगी। इससे पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको तेरह क्लॉटिंग फैक्टर बताए थे, उनमें आपको उनको कौन-कौन से याद रखने पड़ेंगे वो भी इस वीडियो में आ जाएगा आप लोगों के पास में। जिन्होंने लास्ट वीडियो नहीं देखा है वो ये वीडियो देखने के बाद में लास्ट वीडियो जरूर देखिएगा, आपको पूरा क्लॉटिंग फैक्टर का डिटेल मिलेगा उसके अंदर। राइट, सेकंड फंक सेकंड आपके पास में होता है प्रोथ्रोम्बिन से थ्रोम्बिन का निर्माण। ठीक है, क्या होता है? प्रोथ्रोम्बिन से थ्रोम्बिन का निर्माण या प्रोथ्रोम्बिन का थ्रोम्बिन में परिवर्तन। ठीक है, ये देख लीजिए, प्रोथ्रोम्बिन का थ्रोम्बिन में परिवर्तन, क्या जाएगा? थ्रोम्बिन में परिवर्तन, प्रोथ्रोम्बिन का थ्रोम्बिन में परिवर्तन, ये अपना दूसरा आ जाएगा। तीसरा पद जो होगा वो होगा फाइब्रिनोजन या फाइब्रिन से थक्के का निर्माण। क्या होगा? फाइब्रिनोजन या फाइब्रिन से थक्के का निर्माण। तो यहां पे देखिएगा आप लोग, यहां पे क्या पद है? फाइब्रिनोजन या फाइब्रिन। ठीक है, अभी पता लगेगा आपको या क्यों लिख रहा हूं मैं यहां पे, जब मैं ये पद पढ़ाऊंगा तब। फाइब्रिनोजन या फाइब्रिन से थक्के का निर्माण, ये तीन पदों के अंदर अपने पास में रुधिर स्कंदन की क्रियाविधि क्या होगी? समाप्त होगी। याद रखिएगा ये तीन अपने पास में मेन रहते हैं, इन तीन के माध्यम से रुधिर स्कंदन की क्रियाविधि समाप्त होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक नंबर का अपने पास में इसका नाम है प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक का निर्माण। एक नंबर पे क्या आ रहा है अपने पास में? प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक, प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक का निर्माण। देखिए कैसे होता है प्रोथ्रोम्बिन सक्रिय का निर्माण। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि प्लेटिलेट्स जो होती है उससे क्या होता है, आपके पास में स्टार्ट होता है क्लॉटिंग की क्रियाविधि। देखिए जब भी कभी आपकी रुधिर वाहिनी डैमेज होगी तो उससे रुधिर बाहर निकलेगा। क्या बाहर निकलेगा? रुधिर बाहर निकलेगा। जब भी रुधिर वाहिनी डैमेज होगी तो रुधिर बाहर निकलेगा और उसके साथ ही साथ में जब रुधिर वाहिनी डैमेज हो रही थी तो रुधिर की कोशिकाएं भी डैमेज होती है, जिसमें जो क्षतिग्रस्त हुई हुई प्लेटिलेट है वो तथा जो उत्तक क्षतिग्रस्त हुआ है वो, ये दोनों मिलकर के क्या करते हैं, थ्रोम्बोप्लास्टिन को रिलीज करते हैं, या थ्रोम्बोप्लास्टिन को क्या करते हैं, ये यहाँ पे निकालते हैं, स्त्रावित करते हैं, कुछ भी कह सकते हो आप लोग इसको, ठीक है ना। तो यहाँ पे रुधिर का स्त्राव के समय क्या होता है, प्लेटिलेट्स का अणु क्या होता है, वायु के संपर्क में आ जाता है और टूटने लगता है। तो टूटी हुई प्लेटिलेट्स और क्षतिग्रस्त उत्तक क्या करता है, थ्रोम्बोप्लास्टिन को मुक्त करता है। इसको कैसे लिखेंगे देखिएगा, यहां पे लिखा मैंने आपके पास में क्या, क्षतिग्रस्त उत्तक, क्या लिखा है, क्षतिग्रस्त उत्तक। और यहां पे लिखा है मैंने आपके पास में क्या, क्षतिग्रस्त प्लेटिलेट्स। क्या लिखी मैंने यहाँ पे, क्षतिग्रस्त प्लेटिलेट्स, ठीक है, पट्टिकाणु बोलते हैं इसको शुद्ध हिंदी में। ये दोनों जब डैमेज होते हैं तो ये दोनों मिलकर के किसको रिलीज करते हैं, मुक्त किसको करते हैं, थ्रोम्बोप्लास्टिन को, ठीक है, किसको करते हैं, थ्रोम्बोप्लास्टिन को मुक्त करते हैं। गुरुजी ये थ्रोम्बोप्लास्टिन क्या है? थ्रोम्बोप्लास्टिन रुधिर स्कंदन का तीन नंबर कारक है। पहला फाइब्रिनोजन, दूसरा प्रोथ्रोम्बिन, तीसरा थ्रोम्बोप्लास्टिन, समझ रहे? चौथा कैल्शियम होता है, पांचवा लेबाइल होता है। याद रखो इन चीजों को, लास्ट वीडियो में बताया मैंने आपको। थ्रोम्बोप्लास्टिन, थ्रोम्बोप्लास्टिन में आपके पास में क्या आ जाएगा, क्या चीज रहेगी, तीसरा नंबर कारक है ये, इसलिए अपन लोग यहां पे क्या लिख देंगे, तीन नंबर लिख देंगे। और ये क्या करते हैं, मुक्त करते हैं। किसको मुक्त करते हैं, थ्रोम्बोप्लास्टिन को। कौन मुक्त करता है, क्षतिग्रस्त उत्तक और क्षतिग्रस्त प्लेटिलेट मुक्त करता है। ये जो तीन नंबर थ्रोम्बोप्लास्टिन है ये सातवें नंबर फैक्टर को, सातवें नंबर कारक को सक्रिय करता है। तो सातवां नंबर कारक जो असक्रिय होता है उसको सक्रिय करने का काम किसका है, थ्रोम्बोप्लास्टिन का है। तो इसमें क्या लिख देंगे हम, सातवां क्या हो गया यहाँ पे, सक्रिय हो गया है। क्या हो गया है, सक्रिय। किसकी मदद से हो रहा है आपके पास में, थ्रोम्बोप्लास्टिन की मदद से हो रहा है। किसकी मदद से हो रहा है यहाँ पे, थ्रोम्बोप्लास्टिन की मदद से हो रहा है ये काम। उससे पहले थ्रोम्बोप्लास्टिन के बारे में एक पंक्ति और लिखना चाहेंगे हम लोग यहाँ पे। थ्रोम्बोप्लास्टिन एक ग्लाइकोप्रोटीन, क्या लिख रहा हूं मैं यहाँ पे आपके पास में, क्या लिख दूंगा मैं यहाँ पे, ग्लाइकोप्रोटीन वह फॉस्फोलिपिड फॉस्फोलिपिड का से निर्मित होता है या फॉस्फोलिपिड पाया जाता है। क्या मिलता है? फॉस्फोलिपिड पाया जाता है, ठीक है ना। इसके अंदर याद रखिएगा इस चीज को, ये इसका संगठन है थ्रोम्बोप्लास्टिन का, जो जरूरी था मैंने आपको बताया। असक्रिय सातवें कारक को सातवें कारक को क्या कर देगा? सक्रिय कर देगा। कौन कर देगा? थ्रोम्बोप्लास्टिन कर देगा। ये सातवां कारक दसवें कारक को क्या करेगा? कैल्शियम की मदद से क्या करेगा? सक्रिय कर देगा। तो कैसे होगा इसके अंदर मामला आगेगा, ये क्या कर रहा है आपके पास में? टेंथ फैक्टर को सक्रिय करेगा। किसको करेगा आपके पास में? टेंथ फैक्टर को सक्रिय करने का काम करेगा। तो देखिए कैसे मैकेनिज्म बैठेगा यहाँ पे। ये दसवां कारक है, ये असक्रिय है। कैसा है ये? असक्रिय है। और ये क्या हो जाएगा? दसवां फैक्टर आपके पास में सक्रिय हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपके पास में? ये सक्रिय हो जाएगा। कौन रहेगा इसके साथ में? कैल्शियम आयन रहेगा। कौन रहेगा आपके पास में इसमें? कैल्शियम आयन। और कैल्शियम आयन साला कौन सा फैक्टर होता है रे? चौथा फैक्टर होता है। कौन सा होता है? चौथा फैक्टर। कौन होता है? कैल्शियम आयन होता है, ठीक है। तो ये आपके पास में फैक्टर्स आ रहे हैं। जैसे ये टेंथ नंबर फैक्टर सक्रिय हो जाएगा, वैसे ही क्या होगा, ये टेंथ नंबर फैक्टर पांचवें नंबर कारक की मदद से प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक का निर्माण करेगा। किसका? प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक का निर्माण करेगा पांचवें नंबर फैक्टर की मदद से। तो देखिए किस प्रकार बनेगा। यहां पे हमने लिख दिया किसका निर्माण होगा, प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक, प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक का निर्माण होगा। कौन से फैक्टर की मदद से होगा? पांचवें फैक्टर की मदद से होगा, ठीक है ना। तो ये आपके पास में पहला पद है क्लॉटिंग की मैकेनिज्म का। क्षतिग्रस्त उत्तक या क्षतिग्रस्त प्लेटलेट मुक्त करती है थ्रोम्बोप्लास्टिन को। थ्रोम्बोप्लास्टिन सातवें फैक्टर को एक्टिवेट करता है, सातवां फैक्टर दसवें फैक्टर को एक्टिवेट करता है, दसवां फैक्टर पांचवें फैक्टर की मदद से प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक का निर्माण करता है। पहला पद ये है यहाँ पे, ठीक है। स्टार्ट होना है वो याद रखिएगा प्लेटिलेट्स से ही स्टार्ट होना है, प्लेटिलेट्स और क्षतिग्रस्त उत्तक। मैकेनिज्म स्टार्ट कौन करवाएगा? प्लेटिलेट्स और डैमेज टिश्यू, यानी कि क्षतिग्रस्त उत्तक। अब हम दूसरे पद की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा क्या था? प्रोथ्रोम्बिन का थ्रोम्बिन में परिवर्तन। तो देखिए दूसरा पद हमारे पास में यहाँ पे हम लोग हेडिंग लगा देते हैं, प्रोथ्रोम्बिन का, प्रोथ्रोम्बिन का थ्रोम्बिन में, थ्रोम्बिन में परिवर्तन, ठीक है ना। प्रोथ्रोम्बिन का थ्रोम्बिन में परिवर्तन, याद रखिएगा इस चीज को।
ठीक है, ये अपने पास हमारा प्रोथ्रोम्बिन का थ्रोम्बिन में परिवर्तन। क्या होगा इस पद के अंदर? इस पद के अंदर अपने पास में प्रोथ्रोम्बिन जो होता है वो दूसरा नंबर वाला फैक्टर होता है, दूसरा कारक होता है। और जो पहले वाले में प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक का निर्माण हुआ है, इसकी मदद से क्या करता है, वो थ्रोम्बिन में कन्वर्ट हो जाता है। साथ ही साथ में यहाँ पे आपके पास में कौन सा कैल्शियम भी काम करता है, ठीक है ना, कैल्शियम भी काम करेगा। तो कैसे मैकेनिज्म का अभिक्रिया कैसे हो जाएगी, तो ये हो जाएगा प्रोथ्रोम्बिन, जो कि क्या है आपके पास में दूसरा नंबर कारक है, और ये होता है आपके पास में कौन सा असक्रिय होता है। कैसा होता है, असक्रिय, ठीक है। ये आपके पास में कन्वर्ट होगा किसके अंदर, आपके पास में थ्रोम्बिन में कन्वर्ट हो रहा है। किसमें कन्वर्ट हो रहा है, थ्रोम्बिन में। इसके ऊपर जो चीज काम कर रही है, यानी जिसकी मदद से हो रहा है, वो कौन है, प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक। कौन है आपके पास में, प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक, जो पहले पद में बना था। साथ ही साथ में इसमें चार नंबर वाला फैक्टर जिसको कैल्शियम बोलते हैं, वो भी इसमें मदद करेगा। थ्रोम्बिन क्या आपके पास में सक्रिय है, क्या है आपके पास में, सक्रिय है, याद रखिएगा। ये दूसरा पद होता है आपके पास में, क्या होता है आपके पास में, दूसरा पद होता है। ये जो दूसरा पद है, अब इसके द्वारा आपके पास में तीसरे पद का निर्माण होगा। तो देखिएगा आप लोग तीसरा स्टेप क्या कहता है हमारे पास में, तीसरे स्टेप की हम हेडिंग लगाएं यदि, यहीं पे ही बात कर लेते हैं। क्लॉट के यानी थक्के का निर्माण, डायरेक्ट लिख देता हूं, थक्के का निर्माण, फाइब्रिनोजन व फाइब्रिन से थक्के का निर्माण है, वैसे पूरा नाम ये है। तो कैसे होता है थक्के का निर्माण, देखिए थक्के के निर्माण में सबसे पहली चीज आएगी आपके पास में जो है वह है फाइब्रिनोजन। कौन है, फाइब्रिनोजन। जानकारी के लिए बता दूं, फाइब्रिनोजन एक नंबर का कारक होता है। कौन सा होता है, एक नंबर का कारक होता है। और ये होता है असक्रिय, असक्रिय घुलनशील प्रोटीन होता है। क्या होता है, असक्रिय घुलनशील प्रोटीन है ये, ठीक है, याद रखिएगा, असक्रिय घुलनशील प्रोटीन है। कौन, फाइब्रिनोजन। ये एक नंबर कारक है। ये कन्वर्ट होगा आपके पास में किसमें, फाइब्रिन के अंदर कन्वर्ट होगा। किसमें कन्वर्ट होगा, फाइब्रिन में। लेकिन इसको कन्वर्ट करेगा कौन, इसको कन्वर्ट करेगा तेरहवां नंबर कारक, जिसका नाम होता है फाइब्रिन स्टेबलाइजिंग, स्टेबलाइजिंग कारक। क्या होता है, फाइब्रिन स्टेबलाइजिंग कारक, जो तेरह नंबर वाला कारक है, ध्यान रखिएगा कौन सा है, तेरह नंबर वाला कारक है। साथ ही साथ में इसमें काम करेगा कौन, ये थ्रोम्बिन जो बना है यहाँ पे ऊपर वाले में, ठीक है, थ्रोम्बिन। ये किसमें कन्वर्ट कर देगा, फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में कन्वर्ट कर देगा। ये जो फाइब्रिन है वो अघुलनशील और सक्रिय प्रोटीन है। कैसा है आपके पास में ये, अघुलनशील सक्रियक प्रोटीन, अघुलनशील सक्रियक प्रोटीन है ये, ठीक है। अब क्या होता है इसके आगे, अब क्लॉट बनना स्टार्ट होगा। ये फाइब्रिन क्या होता है, सबसे पहले एकलक है, यानी कि आपके पास में एक ही है, इसका होगा बहुलीकृत होने लग जाएगा, मतलब इसका पॉलीमर बनेगा, और ये क्या करेगा, बहुत सारे फाइब्रिन के तंतु बना देगा, बहुत सारे फाइब्रिन के क्या कर देगा, तंतुओं का निर्माण कर देगा। ये क्या हो जाएगा, एकलक हो जाएगा, और ये एकलक होता है पहले, इसका बहुलीकरण होगा, बहुलीकृत हो जाएगा, बहुलीकृत होकर के फाइब्रिन तंतु बना देगा, ठीक है। ये फाइब्रिन तंतु क्या करेंगे, जालनुमा संरचना बनाएंगे, और उस जालनुमा संरचना के अंदर जितनी भी कोशिकाएं जो ग्रसित हुई है, डैमेज हुई है, वो सब इस जाल के अंदर क्या हो जाएगी, फंस जाएगी, और फिर निर्माण होगा किसका, क्लॉट का, ठीक है। तो इसको आगे अभिक्रिया को कैसे लिख सकते हैं हम लोग, यहाँ पे देखिएगा, इस अभिक्रिया को आगे लिख सकते हैं। ये जो फाइब्रिन है ये क्या हो जाएगा, बहुलीकृत हो जाएगा, और बहुलीकृत होकर के फाइब्रिन तंतु बना देगा। क्या करेगा, फाइब्रिन तंतु बनाएगा। बहुत सारे जब फाइब्रिन तंतु बन जाएंगे आपके पास में, बहुत सारे फाइब्रिन तंतु बन जाएंगे, तो इससे क्या होगा, आपके पास में जाली, जाल नुमा संरचना बनेगी। कैसी बनेगी, जाल नुमा, क्योंकि ये क्या होता है, जाल नुमा संरचना बनाने के बहुत सारे फाइबर्स होंगे, जालनुमा संरचना। जालनुमा संरचना में क्या हो जाएगा, जितनी भी डैमेज हुई हुई कोशिकाएं हैं वो सारी इसके अंदर क्या हो जाएगी, फंस जाएगी, और क्या बन जाएगा यहाँ पे, थक्के का निर्माण होगा। क्या बनेगा यहाँ पे, इस जगह पे थक्के का निर्माण होगा, ठीक है। ये आपके पास में क्या रहती है, मैकेनिज्म रहती है। ये क्या रहती है आपके पास में, मैकेनिज्म रहेगी। तीन पद के अंदर संपन्न हो रही है ये मैकेनिज्म, ध्यान रखिएगा इस चीज को। पहला पद जो अपने पास में था प्रोथ्रोम्बिन सक्रियक का निर्माण, जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं आप लोगों को। दूसरा था आपका सब प्रोथ्रोम्बिन का थ्रोम्बिन में परिवर्तन। तीसरा था थक्के का निर्माण, जो ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है, ठीक है। अब कुछ बातें इसके अंदर होती है जो अपन को यहाँ पे जाननी जरूरी है। जो होता है, एक तो होता है सीरम, कि यार सीरम क्या होता है। देखिए जो रुधिर होता है आपके पास में, क्लॉट जमने के बाद में जो बचा हुआ रुधिर होता है वो एक्चुअली सीरम रहता है, ठीक है ना। ऐसा कह सकते हो सीरम प्लाज्मा के समान ही होता है, लेकिन इसमें क्लॉटिंग फैक्टर फाइब्रिनोजन नहीं होता है। ये डेफिनेशन याद रखना सीरम की, सीरम की डेफिनेशन याद रखना, सीरम प्लाज्मा के समान होता है परंतु इसमें फाइब्रिनोजन, फाइब्रिनोजन अनुपस्थित होता है, यानी कि फाइब्रिनोजन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, वो तो क्लॉट बना देगा, इसलिए इसको सीरम को बोलते हैं। इसमें फाइब्रिनोजन क्या होता है, एब्सेंट रहता है, ठीक है ना, याद रखिएगा इस चीज को, ठीक है। सबसे पहले क्या होता है, जो थक्का जमता है, तो पहले जो थक्का जमा है वो आपके पास में थोड़ा सा लचीला या गीला गीला होगा, लेकिन बाद में थक्का क्या हो जाता है, दृढ़ हो जाता है। क्या हो जाता है, दृढ़, यानी हार्ड हो जाता है। आप सभी लोगों ने देखा होगा थक्के का, तो आपने सभी लोगों ने मतलब बाहर की तरफ बना हुआ क्लॉट सबने देखा है, ऑलराइट ना, ये ध्यान रखिएगा आप यहाँ पे। तो स्कंदन के समय, स्कंदन जो होता है, रुधिर का स्कंदन, उसमें जो समय लगता है आपका, उसमें लगभग छह से नौ मिनट लगते हैं। और जैसे ही ये थक्का आपके पास में क्या होता है, हार्ड हो जाता है, वैसे ही क्या होता है कि यहाँ पे ब्लीडिंग यानी कि ब्लड होता है वो रुक जाता है बाहर निकलना। समझ गए मेरी बात को, ध्यान रखिएगा इस चीज को, ठीक है ना। क्या होता है, वो ब्लड क्लॉट हो जाने के बाद में क्या होता है कि ब्लड बाहर निकलना बंद हो जाता है। ये बात थोड़ी सी आप यहाँ पे ख्याल रखिएगा, ऑलराइट। यहां पे बच्चों हमारे पास में खत्म हुआ है, वो है रुधिर स्कंदन की क्रियाविधि के बारे में। ध्यान रहे, रुधिर स्कंदन की क्रियाविधि मैंने इस वीडियो में बताई है, इससे प्रीवियस वीडियो में मैंने रुधिर स्कंदन को स्टार्ट कर दिया था, इसमें बहुत इंट्रोडक्शन पोर्शन दिया था, तेरह कारकों के बारे में बताया था। अब मुझे वो वीडियो याद आ रहा है जब मैंने एक नंबर पे रुधिर रुधिर परिसंचरण तंत्र पढ़ाना स्टार्ट किया था, जब आपके पास में आया था कि रुधिर परिसंचरण तंत्र जो है वो आपके पास में तीन चीजों से मिलके बनता है। एक थी आपके पास में रुधिर वाहिनियां, याद कीजिएगा एक नंबर वीडियो में बताया था इसके, ठीक है। दो नंबर पे थी हमारे पास में कौन सा, दो नंबर अपने पास कौन सा आता है, रुधिर, स्वयं रुधिर यानी ब्लड। और तीन नंबर पर अपन ने कहा था हृदय यानी हार्ट। तो यहां तक इस वीडियो में, यानी कि यहां तक जो वीडियो चल रहा है अपना, यहां तक हम ब्लड के बारे में पूर्ण रूप से पढ़ चुके हैं। रुधिर की प्रवृत्ति, रुधिर की कोशिकाओं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट, प्लाज्मा, रुधिर का संगठन, रुधिर के कार्य, रुधिर समूह के बारे में, एबीओ ब्लड ग्रुप, आरएच रुधिर समूह, उनके केसेस, रुधिर समूह की जेनेटिक्स, उसके बाद में रुधिर स्कंदन की क्रियाविधि। यहां तक हमने इसको फिनिश कर दिया है। अब हमारा जो आ रहा है नेक्स्ट वो है क्या, रुधिर वाहिनियों के बारे में हम इसी वीडियो में बात करेंगे। रुधिर वाहिनियां मुख्य रूप से तीन होती है, आपको पता है जानकारी। एक होती है कौन, धमनी रे। एक क्या होती है, शीरा रे। एक क्या होती है, केशिका रे, है ना, तीन होती है। लेकिन केशिका में तो केवल एंडोथीलियम की कोशिकाएं होती है, इसलिए केशिका को अलग से पढ़ाया नहीं जाता। मेन आपके पास में होता है क्या, वैसे फिर भी बताऊंगा आपको केशिका के बारे में, घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मेन आपके पास में क्या, धमनी और शीरा। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम यहीं तक रखते हैं, इसके आगे का पोर्शन हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you very much.
Subscribe करें हमारा Apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes edutech, subscribe now.